Hello friends, welcome back to my channel Smile Openly with Doctor Poonam. टमाटर एक ऐसी सब्जी होती है जो हमारी किसी भी सब्जी में अगर डाल दी जाए तो उसके जो टेस्ट होता है वो दुगुना हो जाता है। इसी तरीके से ये हमारे स्किन के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद होता है। अगर हम अपने चेहरे पे भी इसका इस्तेमाल करते हैं तो ये हमारे चेहरे की भी बहुत सारी समस्या यानी कि स्किन से रिलेटेड जो समस्याएं होती है उनको दूर करने में फ़ायदेमंद होती है। ये सन टेन में हेल्प करती है। अगर किसी के सूर्य की जो यूवी रेज की वजह से स्किन है वो डार्क हो गई है, ब्लैक हो गई है, उसको ठीक करने का काम करती है। पिगमेंटेशन की समस्या को दूर करने का काम करती है। साथ ही स्किन को गोरा और लाइट बनाती है। स्मूथनिंग के बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जिनकी स्किन है वो खुरदरी हो जाती है, तो उनको स्मूथ करने का भी ये काम करते हैं क्योंकि इसके अंदर क्या होता है, एंटी इंफ्लामेटरी प्रॉपर्टी होती है। तो ये जो टमाटर है वो हमारी स्किन के लिए कैसे फ़ायदेमंद होता है, कितना फ़ायदेमंद होता है और किस तरीके से हमें हमारे चेहरे पर इसको लगाना चाहिए और साथ ही किन चीज़ों के साथ मिलाकर हमें इसको हमारे चेहरे पे इस्तेमाल इस्तेमाल करना चाहिए ताकि हमारा चेहरा है वो ग्लोइंग हो, सुंदर हो, दाग धब्बे से रहित हो और साथ ही जो स्किन लूजनिंग की समस्या है वो दूर हो और पिगमेंटेशन की समस्या भी दूर हो। तो आज ही इस वीडियो में मैं टमाटर को सही तरीके से यूज़ करना और किन चीज़ों के साथ मिला के लगाना है उन सब के बारे में बताऊंगी। तो वीडियो को आप अंत तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो शुरू करने से पहले अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलिएगा ताकि आपको मेरी न्यू वीडियोज़ की नोटिफिकेशंस मिलती रहे। अब शुरू करते हैं आज का टॉपिक। सबसे पहले तो ये जानते हैं कि ऐसा क्या होता है टमाटर में जिसकी वजह से ये हमारी स्किन के लिए इतने फ़ायदेमंद होता है। इसमें एक तो एंटी इंफ्लामेटरी प्रॉपर्टी होती है जो स्किन पे जितने भी एक्ने की वजह से या अगर आप बाहर सूर्य की धूप में ज़्यादा घूमते हो या फिर आप प्रदूषण से ज़्यादा कांटेक्ट में रहते हो जिसकी वजह से हमारे चेहरे पे स्किन पे छोटे छोटे बैक्टीरिया डेवलप हो जाते हैं, इन्फ्लामेशन हो जाता है, उसको दूर करने का काम करता है। साथ ही इसमें फ्लेवोनॉइड्स होता है, पेक्टिन होता है और इसके अंदर विटामिन सी होता है जो हमारी स्किन के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। तो इन गुणों की वजह से ये हमारे चेहरे को रिफ्रेश रखता है, हाइड्रेट रखता है और साथ ही ग्लोइंग बनाता है। दाग धब्बों से दूर, हमारे जो दाग धब्बे हो जाते हैं एक्ने के बाद उनको दूर करता है और स्किन को वाइट करने का काम भी करता है।
तो इसको कैसे इस्तेमाल करना है, क्या-क्या करना है, उसके बारे में जानते हैं। सबसे पहले टमाटर को इस्तेमाल करने के मैं आपको तीन तरीके बता रही हूँ कि तीन चीज़ों के साथ आप मिला के अपने चेहरे पर अगर लगाते हो तो इससे आपको कितना फ़ायदा होता है, किस तरीके से फ़ायदा होता है। सबसे पहली चीज़ है कि टमाटर से स्क्रब करना। अब अगर आप स्क्रब करते हो तो जितनी भी डेड स्किन होती है वो आपकी दूर होती है। तो किस तरीके से करना है वो जानते हैं। आपको टमाटर को थोड़ा सा छील के उसका जो टमाटर का भाग होता है, जो पल्प है, उसको अच्छे से मैश कर लेना है और उसके अंदर आपको एक चम्मच चीनी मिक्स करनी है। चीनी मिक्स चीनी को अच्छे से उसके अंदर मिक्स कर देना है। मिक्स करने के बाद अपने चेहरे पे अच्छे से मसाज करनी है, रब करना है, जैसे आप स्क्रब करते हो। एक से दो मिनट तक कंटिन्यू अपने चेहरे को स्क्रब कीजिए। उससे आपकी जो डेड स्किन है वो निकलती है, चेहरा लाइट होता है। अगर आपके पिंपल्स की प्रॉब्लम है वो भी दूर होती है, जो ब्लैक हेड्स होते हैं वो भी निकलते हैं। ब्लैक हेड्स, वाइट हेड्स दोनों का काम करती है और साथ ही ओपन पोर्स की समस्या में भी ये हेल्प करती है, उनको भी बंद करने का काम करती है। तो आपको स्क्रब जो टमाटर का है, टमाटर है उसको स्क्रब के रूप में इस्तेमाल करना है। कुछ भी मिलाने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ एक चीनी मिलाने जो हर घर में पाई जाती है, वो बहुत फ़ायदेमंद रहेगी आपकी स्किन के लिए। ये तो है एक तरीका। अब जानते हैं कि दूसरा कौन सा तरीका है जिससे आप अपने चेहरे पर टमाटर को लगा सकते हो। दूसरे चेहरे दूसरे जो तरीके में आपको फेस पैक बना के भी लगा सकते हो। फेस पैक कैसे बनाना है, आपको टमाटर को पीस कर उसका जो रस होता है उसको एक कटोरी में निकाल लेना है और उस रस में थोड़ा सा चंदन पाउडर मिलाना है और थोड़ी सी आपको उसके अंदर हल्दी पाउडर मिलाना है और उनको अच्छे से आपको मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद उस पैक को अपने पूरे चेहरे पे अच्छे से अप्लाई कर देना है। अप्लाई करके पंद्रह से बीस मिनट तक उसको छोड़ दीजिए, ड्राई होने दीजिए और ड्राई होने के बाद पंद्रह से बीस मिनट बाद इसको नॉर्मल पानी से आप वॉश कर लीजिए। ऐसा आप रेगुलर कर सकते हो। रेगुलर अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप हफ्ते में इसको तीन से चार बार कर सकते हो। इससे आपकी स्किन है वो हाइड्रेट होती है। आपके अगर स्किन लूजनिंग की प्रॉब्लम है, यानी कि उम्र के साथ साथ चेहरे की झुर्रियाँ यानी कि जो रिंकल्स होते हैं वो बढ़ जाते हैं, तो अगर आप टमाटर को फेस पैक के रूप में इस्तेमाल करते हो, आप हफ्ते में एक या दो बार भी अगर इस्तेमाल करते हो तो उससे भी बहुत बेनिफिट होता है। तो आपकी रिंकल्स की जो समस्या है वो दूर होती है, साथ ही पिगमेंटेशन की समस्या को भी दूर करने में हेल्पफुल होता है। टमाटर में लाइकोपिन पाया जाता है जो आपके एक्ने की समस्या हो गई या फिर ओपन पोर्स की समस्या में भी फ़ायदेमंद होता है, उनको भी बंद करके आप आपकी स्किन को हाइड्रेट करता है।
तो इस तरीके से यूज़ कर सकते हो। अब जानते हैं तीसरा तरीका। तीसरे तरीके में क्या होता है, किसी के मान लो कि खुरदरी हो गई है स्किन, बहुत ज़्यादा कोई प्रोडक्ट यूज़ कर लिया या किसी भी रीज़न की वजह से अगर उनकी स्किन है उसमें इन्फ्लामेशन हो गया है, अब टच करने पे अजीब सा फील होता है, बर्निंग फील हो रहा है, यानी कि कभी-कभी जलन फील होती है, किसी चीज़ का रिएक्शन हो गया है, तो ऐसे सिचुएशन में आप ये तीसरा तरीका इस्तेमाल कर सकते हो। ज़रूरी नहीं है कि आप सिर्फ इन्हीं चीज़ों में इस्तेमाल करो, इरिटेशन हो गई या बर्निंग सेंसेशन, इन सब के अलावा भी अगर आपको स्किन लाइट चाहिए, गोरी चाहिए, निखरी त्वचा चाहिए, तो भी आप ये तरीका इस्तेमाल कर सकते हो। आपको क्या करना है, टमाटर को अच्छे से पीस कर उसका जो रस है वो निकाल कर एक कटोरी में डालना है और दूसरा इंग्रेडिएंट लेना है आपको, वो है खीरा। खीरा भी हमारे चेहरे को हाइड्रेट रखने में हेल्पफुल होता है, हमारी स्किन है उसको सुंदर और खूबसूरत बनाने में हेल्प करता है। तो आपको क्या करना है, उतनी ही क्वांटिटी में खीरे को पीसकर उसका जो रस है वो निकालना है और दोनों को मिक्स करके अपने चेहरे पे अप्लाई करना है और कम से कम अप्लाई करके बीस मिनट तक एज it is लगा रहने दीजिए। उसके बाद आप नॉर्मल पानी से वॉश कर सकते हो। इससे आपकी स्किन में जितनी भी इरिटेशन होती है, कहीं पे भी जलन हो रही है, खुजली की प्रॉब्लम है, वो सब समस्या दूर होती है। साथ ही आपकी स्किन है वो लाइट होती है। ये एक नेचुरल ब्लीचिंग का काम भी करती है। तो अगर आपको ब्लीचिंग से प्रॉब्लम है, आप बहुत सारे लोग अपनी स्किन पे कलर को लाइट करने के लिए जो चेहरे के बाल होते हैं उनको लाइट करने के लिए ब्लीचिंग कराते हैं, तो उनकी जगह आप टमाटर और खीरे का रस भी लगा सकते हैं, उससे भी आपको बहुत फ़ायदे होते हैं। इनके कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होते हैं, इसलिए ये सेफ़ है। तो आप सेफली इसका इस्तेमाल अपने चेहरे के लिए कर सकते हैं। तो ये जो तीन तरीके हैं, इन तरीकों से इनमें से कोई भी तरीका जो आपके लिए सूटेबल हो, सारे तरीके करने की ज़रूरत नहीं है। जो आपको सूटेबल हो वही तरीका आप इस्तेमाल कीजिए। मान लो कि अगर आपके ओपन पोर्स की समस्या है या फिर डेड स्किन की प्रॉब्लम है या बहुत ज़्यादा पिंपल्स, कील्स मुहासे हो गए हैं, तो इनको दूर करने के लिए आप स्क्रब का इस्तेमाल कर सकते हो। आप किसी भी स्क्रब की जगह नेचुरली टमाटर का स्क्रब रेगुलर इस्तेमाल कर सकते हो अपने चेहरे के लिए। इसके अलावा अगर आप अपने चेहरे को गोरा बनाना चाहते हो, सन टेन की वजह से आपकी स्किन डार्क हो गई है, पिगमेंटेशन की समस्या है या फिर झुर्रियों की प्रॉब्लम है, तो ऐसी सिचुएशन में आप फेस पैक का इस्तेमाल कर सकते हो। क्योंकि बहुत बार मेरे पास कमेंट आता है कि हम तीनों तरीके एक साथ कर सकते हैं क्या, तो तीनों करने की ज़रूरत नहीं है। साथ ही वैसे तो इसके कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होते हैं, लेकिन अगर आपको टमाटर से एलर्जी है, बहुत सारे मतलब एक कोई ना कोई ऐसा बंदा हो ही जाता है जिसके किसी चीज़ से एलर्जी या कोई प्रॉब्लम हो सकती है, तो अगर आपको टमाटर से किसी भी तरीके की एलर्जी है, टमाटर खाने से प्रॉब्लम है, तो आपको टमाटर से थोड़ा सा अवॉइड कर सकते हो, उससे दूर रह सकते हो। बाकी अदरवाइज़ ये बहुत ही हेल्दी होता है आपकी स्किन के लिए, आपके पूरे ओवरऑल हेल्थ के लिए।
तो आप टमाटर को एक नॉर्मली जैसे हम ये सब चीज़ें नए भी लगाओ और आपके पास टमाटर ऐसे पड़ा है तो आप जनरली भी अपने चेहरे पर रब कर सकते हो, इससे भी बहुत फ़ायदा होता है। क्योंकि कभी भी अगर आपने टमाटर का इस्तेमाल किया तो उसके जो गुण है वो आपके स्किन पे ज़रूर इफ़ेक्ट करेंगे और आपकी जो समस्या है वो दूर होती है और आपकी स्किन को एक नेचुरली निखार मिलता है। तो आप नॉर्मली भी अपने टमाटर को मतलब टमाटर को कट किया और अपने चेहरे पर नॉर्मल डायरेक्ट आप मसाज कर सकते हो, रब कर सकते हो जब भी आपको समय मिले। तो ऐसे भी अगर आप करते हो तो उससे भी आपको बेनिफिट होता है। आपने देखा होगा कि बहुत बहुत बार मतलब आप सैलून जाते हो तो वहाँ पे टोमेटो फेशियल होता है, टोमेटो स्क्रब होता है, बहुत बार ऐसे कॉस्मेटिक प्रोडक्ट होते हैं जिसमें टमाटर डाला जाता है क्योंकि इसके अंदर लाइकोपिन होता है जो हमारे स्किन के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। इसीलिए अगर आप टमाटर को डायरेक्ट यूज़ करते हो, नेचुरल तरीके से यूज़ करते हो तो वो भी आपकी स्किन को बहुत ज़्यादा फ़ायदा पहुंचाता है। तो ये है हमारा आज का टॉपिक। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.